नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी, उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपनी जो पढ़ाई है, प्रिपरेशन है, वो बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, तीन इंपॉर्टेंट अपडेट आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। एक तो है आपकी कोई नई भर्ती को लेकर, एक नई भर्ती है उसका अपडेट आपको देना है। उसके अलावा हाईकोर्ट की एक यहाँ पे एग्जाम डेट जारी कर दी गई है, उसके बारे में आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाला हूँ। हाईकोर्ट के अदर एग्जाम्स के बारे में भी यहाँ पे चर्चा करेंगे। उसके अलावा आरपीएससी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, उसने आपने कुछ एडमिट कार्ड जारी किए हैं और उसके आगे वाले जो आगे आने वाले एग्जाम्स हैं उनके उनके बारे में भी यहाँ पे थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना। सबसे पहला जो हमारा अपडेट है वो है राजस्थान हाईकोर्ट की एक एग्जाम डेट को लेकर। अब किस एग्जाम की यहाँ पे डेट जारी की गई, ट्रांसलेटर की, जो बेसिकली आपका जनवरी के अंदर वैकेंसी आई थी इसकी, इकतीस जनवरी 2020 को यहाँ पे इसकी वैकेंसी आ चुकी थी और अब इसके यहाँ पे एग्जाम डेट जारी कर दी गई है 12 सितंबर। आप यहाँ पे देख सकते हो 12 सितंबर 2020 को इसका एग्जाम होगा जोधपुर और जयपुर के अंदर। अब ये जो वैकेंसी है वो इकतीस एक दो हज़ार बीस को आई थी और इसके पहले भी आपके एग्जाम डेट जारी कर दी गई थी। जो पहले इसका एग्जाम डेट था वो था 19 अप्रैल को, फिर लॉकडाउन की वजह से, कोरोना की वजह से वो स्थगित कर दिया गया था और अब दोबारा से इसके एग्जाम डेट जारी कर दी गई है 12 सितंबर 2020। ठीक है, अब काफ़ी स्टूडेंट्स का यहाँ पे ये डाउट आएगा कि ग्रुप डी, एलडीसी इन एग्जाम्स का क्या होगा, और भी काफ़ी जैसे कि तीन चार एग्जाम्स हो गए यहाँ पे, और अभी हाल ही में आपको पता है कि हाई कोर्ट के अंदर ड्राइवर की भी वैकेंसी आई थी। तो अब हाई कोर्ट कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रोसेस स्टार्ट करा, ये मैंने आपको पहले वाले वीडियोज़ में भी बताया था, है ना। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है, तो ये जो है इससे पहले आपकी ग्रुप डी की वैकेंसी आ चुकी थी, जो हाईकोर्ट के अंदर क्लास फोर की जो वैकेंसी थी वो इससे पहले आ गई थी नवंबर 2019 के अंदर, लेकिन इसके बाद जो वैकेंसी आई है उसका एग्जाम डेट यहाँ पे जारी कर दिया गया। तो इसका मतलब ये है कि ये जो हाईकोर्ट है वो जो एग्जाम्स करवा रही है वो वो वाले एग्जाम्स करवा रही है जिनके स्टूडेंट्स बहुत ही कम हैं, क्योंकि ये जो ट्रांसलेटर की वैकेंसी इसमें नाममात्र की वैकेंसीज थी। जो आपके ग्रुप डी यानी कि क्लास फोर की जो वैकेंसी की अगर मैं बात करूँ, जो चपरासी की आपकी वैकेंसी थी, आपको पता ही है नवंबर 2019 के अंदर वैकेंसी आई थी, उसके फॉर्म्स भी बहुत ज़्यादा थे और वैकेंसी भी ज़्यादा थी। तो जो क्राउड वाली वैकेंसीज है वो अभी बाद में होगी, ये अपडेट आपको यहाँ पे बता देता हूँ, तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे। अगली वैकेंसी की बात करते हैं जो आपकी एक नई वैकेंसी है। इसके अंदर आपको ये वाला जो अपडेट है ये मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि सरकार की तरफ से यहाँ पे अनुमति मिल चुकी है कनिष्ठ सहायक और सूचना सहायक, ये दो वैकेंसीज को लेकर पाँच सौ अट्ठासी टोटल वैकेंसी है, कनिष्ठ सहायक की दो सौ चौरानवे और सूचना सहायक की भी दो सौ चौरानवे।
ये अब एक नया अपडेट जारी हुआ था, उसके अंदर बताया गया था कि इसके लिए जो प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति है वो प्रदान की गई है, ठीक है, राजस्थान सरकार द्वारा। किस विभाग के अंदर ये वैकेंसी आती है? राजस्व विभाग के अंदर, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको बता दी यहाँ पे। इसकी थोड़ी सी डिटेल में बात बता देता हूँ, काफ़ी दोस्त पूछेंगे कि इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशंस क्या रहेगी, सैलरी वगैरह क्या रहने वाली है, एज वगैरह क्या रहेगी, क्या क्या इसमें मांगा जाएगा। देखिए अभी तक तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, ठीक है, लेकिन फिर भी जो बेसिकली इनका रहता है वो मैं आपको बता देता हूँ। कनिष्ठ सहायक की देखिए अगर बात करें तो पहले तो ऑलमोस्ट ये ट्वेल्थ पास ही आती थी, लेकिन अब जो आपने देखा होगा कि इसके चेंजेस करके अब ग्रेजुएशन वगैरह कर दी गई है। तो ये तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने पे ही पता चलेगा कि इसके अंदर भी ग्रेजुएशन की है या ये वाली भी आपकी 12th पास रखी गई है। तो मोस्ट प्रोबेबली अब ये ग्रेजुएशन पे आने लगी है। ग्रेजुएशन के साथ साथ कंप्यूटर का कुछ भी आपका यहाँ पे सर्टिफिकेट मांगा जाता है कनिष्ठ सहायक के अंदर। कनिष्ठ सहायक बेसिकली क्या है आपका Junior असिस्टेंट, ठीक है। अभी आपने देखा होगा हाई कोर्ट के अंदर भी वैकेंसी आई थी कनिष्ठ सहायक की, वहाँ पे आपका ग्रेजुएशन मांगा गया था। ये आपकी लेवल फाइव की वैकेंसी है। सैलरी की बात करें तो एल फाइव की आपको यहाँ पे सैलरी मिलती है। अठारह से चालीस इसकी एज बेसिकली मांगी जाती है। अगली बात करते हैं सूचना सहायक की, जो कि है आपका इंफॉर्मेशन Information Assistant. ये आपकी ग्रेजुएशन बेस है। ग्रेजुएशन बेसिकली आपका कंप्यूटर के अंदर इसमें ग्रेजुएशन मांगा जाता है और कंप्यूटर का कोई भी अदर सर्टिफिकेट भी आपका यहाँ पे मांगा जा सकता है। इक्कीस से पच्चीस साल इस इक्कीस से पैंतीस साल सॉरी आपके यहाँ पे बेसिकली इसकी एज मांगी जाती है। लेवल आठ की आपकी वैकेंसी है, ठीक है। सैलरी की बात करें तो लेवल आठ की यहाँ पे आपको सैलरी मिल जाती है। तो ये एक नई भर्ती का अपडेट देना था, फिर से बता देता हूँ, अभी इसका कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। सिर्फ सरकार की तरफ से वित्तीय और प्रशासनिक स्वीकृति यहाँ पे जारी कर दी गई है इस वैकेंसी की, यानी कि अगले दो से तीन महीने में आपको ये वैकेंसी देखने को मिल सकती है, ठीक है, ऑफिशियली। अगला अपडेट है आपका आरपीएससी की तरफ से एक एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अब वो कौन सा है? सीनियर डेमोन्स्ट्रेटर एग्जाम डेट, ठीक है, जो कि तेरह सितंबर से लेकर सत्रह सितंबर तक इसका एग्जाम होगा, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख ही सकते हो। ये नोटिफिकेशन आज का है, चौदह आठ दो हज़ार बीस का है। तो यहाँ पे देखिए जो आरपीएससी ने अपना टाइम टेबल जारी किया था उसी के अकॉर्डिंग ये अपने एग्जाम्स करवा रही है, ठीक है। अभी तक जितने भी आरपीएससी ने एग्जाम्स करवाए हैं अगस्त के अंदर, वो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही करवाए हैं, ठीक है। तो अभी तक तो यही चल रहा है कि जो टाइम टेबल में एग्ज़ाम पहले से इन्होंने बता रखे थे वही इन्होंने करवाए हैं, और मोस्ट प्रोबेबली आगे भी जो एग्ज़ाम्स होंगे वो टाइम टेबल के हिसाब से ही होने की अनुमानित यहाँ पे मान सकते हैं। तो तीन अपडेट आपको यहाँ पे देने थे, तीनों मैंने आपको बता दिए। उम्मीद करूँगा कि सारे अपडेट आपको पसंद आएंगे। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और ये वाला वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।